हेलो फ्रेंग्स आज हम क्लास्ते हैं एक्साइज नमबर 1.2 का प्रिश्य नमबर 5 सौर करेंगे चेक वेदर 6 तो पावर अफ एंड केंड विद डिट जीरो फो एनी नाच्रा नमबर एंड यहां पे 6 तो पावर अफ एंड जीरो होता है या नाई चेक करना है नैच्रण नमबर्स what do you mean by नैच्र नमबर्स natural नमबर्स क्या होते हैं इसका मैंने अलग से वीडियो बनाके रखा है एब इसका लिंक में डिस्प्रिप्शन बाक्स में देदू लिए आप चाहिए तो वहाँपे जाके चेक कर सकते हूँ action numbers क्या है, integers क्या है और whole numbers क्या है अभी चलो, check करते हैं सिट से पर आफ n ends with 0 होता है या नहीं कोई भी number 0 से end होना है तो उसका prime factor must be 2 and 5 रहना चाहिए if a number ends with 0 prime factors must be 2 and 5 suppose 10 prime factor of 10 2 5s are 10 5 1s are 5 prime factor of 10 2 and 5 कम तो भी 100 2 5s are, 2 0s are 2 2s are, 2 5s are 5 1s are, 5 5s are यहां पर 2 into 2 into 5 मिस कोई भी number 0 से end होना चाहिए तो उसका prime factor must be 2 and 5s ही रहना चाहिए अदर दूसरा number except 2 and 5 रहा तो इस नोट ends with 0 अभी हमें 60 to the power of n ends with 0 होते हैं या फिर नहीं check करना है चलो चेक करते हैं 6 to the power of n आप ऐसे भी लेख सकते हो 60 to the power of n which is equal to अभी 6 का prime factor चेक कर लेंगे 2 3s are 6 3 1s are 3 prime factors of 6 is 2 and 3 हमें prime factors 2 and 5 रहेंगे तभी ends with 0 होगा यहां पर prime factor 5 नहीं है तो it is not ends with 0 so 60 to the power of n cannot be end with digit 0 यहां पर 60 to the power of n अब n नम्बर कितना भी देदो लेकिन 0 से n नहीं हो सकता because q because its prime factors its prime factors its prime factors do not contain do not contain pair of 2 and 5 अगर यह पर में रहेगा तभी वो नम्बर ends with 0 होगा here these factors are not ends with 2 and 5 therefore 60 to the power of n cannot be end with a digit 0 प्लेए कूसे हो आडर में आड़् muốn नहीं आड़ा सभी प्सके गाए किते उ उन्दोची रहीं हो